हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F13 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट अगर स्लो काम करता है तो सबसे पहले आपको करना क्या है, देखिए आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। देखिए कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना प्रॉपरली कभी कभार ठीक से काम नहीं करती, जिसकी वजह से हमारे फ़ोन का इंटरनेट स्लो चलता है। तो आपको अपने फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको जो है ना अपने फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन का ऑप्शन आपको टैप करना है। एक पेज आएगा, इस पेज में आपको सबसे ऊपर यहाँ पर आपको जो है रीसेट आपको टाइप करना है। आपको नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको ना रीसेट की सेटिंग में लेकर आ जाएगा, रीसेट पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये फैक्ट सॉरी आपको ये रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे टैप करना है। तो इसके अगले पेज में आपको ये रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको रीसेट का ऑप्शन टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ दिखाई देगा नेटवर्क सेटिंग रीसेट। इस तरीके से आप जो है मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो आपके मोबाइल फोन की जो स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। देखिए मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन का ऑप्शन सॉरी आपको यहाँ पर ये कनेक्शन का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलता है, मोबाइल नेटवर्क पर टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन टैप करना है। एक पेज आएगा छोटा सा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। आपको नीचे रीसेट एपीएन सेटिंग का पेज आएगा, इसमें आपको रीसेट पे टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ आ जाएगा APN setting reset to default. इस तरीके से आपको जो है मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट कर देना है, जिससे आपके फोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आपको सबसे आ, आ, अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का हमारा जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले ना मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब आपको यहाँ पर अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला जो पावर बटन होता है इसे आपको उंगली से दबा के रखना है, ठीक है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा इस तरीके का, इसमें आपको ये रीस्टार्ट का ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन हैंग करता है, मोबाइल फोन का इंटरनेट स्लो काम करता है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की कमियां जो है वो दूर हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं कोई भी, तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है।
अदरवाइज नहीं करना। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आप फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है, तो आपको नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे की साइड ये फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है, इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है ना, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए, ठीक है। और दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन की जो जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है, ठीक है। इस तो आपको ये दो काम आपको पहले करने हैं, इसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए, सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।